धनू राशिवालों इनमें कुछ शुब योग का निर्मान हो रहा है और कुछ अशुब फल देने वाले ग्रह भी अपना स्थान परिवर्तन करने वाले हैं जिनके कारण आप सभी के जीवन में इनका शुब और अशुब दोनों परिणाम मिलने वाले हैं जो लोग आज के इस वीडियो को ना घाट का ऐसी हालत हो जाएंगे क्योंकि दोस्तों वह पूरी तरह फंस जाएंगे और दुश्मन अपने चाल में काम्याब हो जाएंगे जी हां दोस्तों वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा आज का यह वीडियो नहीं आप सभी के लिए ए का नारा तीन बार लगा दीजिएगा दोस्तों यकीन मानिये माता रानी के आशीरवात से आपके जीवन की सारी दुखदर्द समाप्त हो जाएंगे लेकिन बस आप से यही निवेदन है कि इन बातों को गुप्त रखना अपने तक ही रखना किसी से इन बातों के बारे में भूल कर भी चर्चा मत कर देना आप ही कैसे इनसान है जो बातों को गुप्त रख पाने में असफल रहते हैं दोस्तों आपके छुपे हुए रहस्य लोगों को पता चल जाती है और इसमें आपकी कमी नहीं है आप दिल की बहुत अच्छी है भावक इनसान है आप शाबित होते हैं और बाद में आप हू बहुत भारी नुकसान करवाते हैं तो वीडियो में बेहद ही खास जानकारी है केवल और केवल आपके लिए यह जानकारी तैयार की गई है तो बस हमारा आप से यही निवेधन है कि आप वीडियो को पूरा देखें बीच में एक कश्ट और परेशानी है, चुन-चुन कर बाहर निकाली जाए, ऐसे में यदि आप वीडियो को पूरा देखेंगे ही नहीं, तो हमारी मेहनत तो खराब होगी ही, साथ ही साथ आपके जीवन से भी परेशानियां दूर नहीं होंगे, और एक और खास बात, दोस्त हो कि हम अ धर्म शास्त्रों को भी इन जानकारियों में शामिल करते हैं, दोस्तों, जोतिश और आध्यात्म कोई अलग-अलग चीजें नहीं है, जोतिश का भी जन्म हमारे वेदों से ही हुआ है, इसी वजह से जोतिश और वैदिक परमपरा दोनों एक दूसरे से मिले हुए हैं, जो में जोडने का प्रयास करते हैं, दोस्तों, हमारी इस प्रयास को काम्याब अवश्य बनाएं, हमारी वीडियो को आप पूरा अवश्य देखा करें, आपको हर समय कुछ न कुछ नया सीखने को मिलेगा, यह दोस्तों तो चलिए, आज की इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं, लेकिन प्रारंभ करने से पहले राधा कृष्ण के सच्चे भक्त भाव के साथ पूरे श्रद्धा के साथ कमेंट में जय श्री राधे कृष्ण आवश्य लिखें प्रभु का सीधा, प्रेम और आशीरवाद आपको प्राप्थ हो जाएगा दोस्तों याद रखें कि जिनके साथ है माता भद्रकाली उनका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है ऐसे में आपकी राश्य के जातकों को माता के साथ की बहुत अधिक आवश्यक्ता रहती है दोस्तों दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि आप एक ऐसे इनसान है या आपकी राश्य के जातकों की व्यक्तिगत दुश्मनी किसी से नहीं होती है या यूं कहें कि आप अपने मन में किसी के लिए कोई गलत भावना या पैर नहीं रखते हैं हाँ ऐसा अवश्य होता है कि कभी कबार थोड़ी बहुत छुट-पुट नकारात्मक घटनाओं की वजह से आपके मन में क्रोध अवश्य भर जाता है और जब आपके मन में क्रोध होता है तब आपके मन में बहुत गलत विचार भी आते हैं लेकिन जैसे ही आपका क्रोध शांत होता है, आप सब कुछ भूल जाते हैं और हर एक इनसान को माफ भी कर देते हैं। आप किसी के लिए भी अपने मन में मेल नहीं रखते, पैर नहीं रखते हैं। इसी वज़ से आपका सीधे तोर पर कोई भी शत्रू नहीं होता है और आप किसी का बुरा करना भी नहीं चाहते हैं। लेकिन आपकी राशी की सबसे नकारात्मक बात ये है कि जहां आप किसी से कोई दुश्मनी नहीं मानते हैं, वही बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपके आस पास ही रहते हैं और आप से बहुत शत्रुता मानते हैं, या यूं कहें कि आपकी गुप्त शत्रु बहुत होते हैं, जो आपका भला नहीं देख सकते आपके जीवन में जैसे ही खुशियां आती हैं इन लोगों से देखा नहीं जाता है आपको नीचे गिराने का, आपको परिशान करने का फिर हर एक प्रयास ये लोग करने लगते हैं तो ऐसे में हम आपसे बस इतना कहना चाहेंगे दोस्तों की आप भी अब थोड़ी सी चतुर बन जाईए दोस्तों रिष्टे ना तो मैं चतुराई बहुत आवश्यक है आपके लिए क्योंकि आप यदि ऐसा नहीं करेंगे तो लोग आपके साथ चतुराई से चालें चलते रहेंगे और आपको फंसाते रहेंगे जो गलती आपने की ही नहीं है उस गलती का भी दोशा रोपन आपके उपर लगा दिया जाएगा आप इसके लिए अच्छा करने की कोशिश करेंगे बदले में आपको बुराईयां मिल जाएंगे आपको ऐसी ऐसी बातें सुनने को मिलेंगे जिनकी आपने उम्मीद नहीं की थी और ऐसे लोगों से सुनने को मिलेगी जिनके बारे में आपने कभी कलपना भी नहीं की थी आपके साथ ही अजीब बात यह होती है दोस्तों की आप लोग जिससे दिल से रिष्टा निभाते हैं वह कुछ समय तक आपके साथ बड़े ही प्रेम के साथ रिष्टा निभाता है लेकिन अचानक कुछ ऐसा हो जाता है कि वह आपका शत्रू बन जाता है आपसे बात भी नहीं करना चाहता है हालांकि आपके मन में ऐसा कुछ भी विचार नहीं होता है तो फिर आपको आश्चर्य होता है कि यह इनसान रातो रात कैसे बदल गया और इन सब बातों को आप समझ नहीं पाते हैं कि आपके पास वह बुद्धी या विवेक नहीं है जिसे हम कहते हैं शड्यंत्र कारी बौद्धिक वालों पर जो आपके पास नहीं है आप हर एक बात को सीधे सीधे तोर पर समझते हैं और सीधे सीधे तोर पर ही कार्य करते हैं लेकिन यह दुनिया इस तरह नहीं चलती है यहां कई तरह से लोग शड्यंत्र करते हैं चालें चलते हैं और अपने मतलब सीधे करते रहते हैं जब आपसे लोगों का मतलब सीधा हो जाता है तो फिर अचानक से लोग बदल जाते हैं तो आपको इन सब बातों में बहुत दुख होता है और आपका समय और उर्जा भी खराब होती है तो हमारा प्रयास दोस्तों बस इतना है कि आप ऐसे लोगों से सतर्क हो जाएं और आप अपनी भावनाओं को अपने समय और अपनी उर्जा को बचा कर रखें ताकि आप अपने काम पर ध्यान दे सकें आपका मन विचलित ना हो, मन खराब ना हो और आपकी उन्नती हो, आपकी तरक्की के रास्ते खुले आप अपने जीवन में विचार करके देखिए हमारे कहने से पीछे मुड़ कर देखिए आपको जब जब धन की हानी हो आपको जब भावनात्मक ठेस लगी है तब तक कोई आपका अपना ही इसका जिम्मेदार था जिस पर आप बहुत भरोसा करते थे, विश्वास करते थे उसी ने ही आपको सबसे बड़ी छूट दी है सबसे ज्यादा घायल किया है हालांकि आप ऐसी बातों को ज्यादा अपने दिमाग में लेकर आना नहीं चाहते हैं और आप जीवन में आगे बढ़ जाते हैं लेकिन बार बार ऐसी घटनाएं आपके जीवन में होती रहती हैं आज नहीं तो कल फिर से आपके साथ यही होगा धोखा होगा तो आपको अब सतर्क बन जाना है हम आपको जो बताने जा रहे हैं उन बातों को आपको गंभीरता से समझना है और अपने जीवन में उतार लेना है फिर देखते हैं कि आपका कोई कुछ भी बिगाड नहीं पाएगा हम इस बात का वादा करते हैं आपसे तो अब अपने मुख्य बिंदू को प्रारंब करते हैं दोस्तों आपको बता दें कि इस संसार की कड़वी सच्चाई यही है कि यहां कोई भी अपना नहीं होता है लोग किसी न किसी रूप में अपने मतलब से के लिए एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और इस बात का प्रमान हमारे शास्त्रों में रामायन में मिलता है जब महर्शी बालमी की एक डाकू हुआ करते थे लोगों को जान से मारा करते थे लूट लिया करते थे और यही उनकी रोजी रोटी थी धन उपारजन किया करते थे ऐसे ही अचानक एक बार उन्हें सब्त आर्शी यों से मिलना हुआ उन्होंने उंद्रिश्यों को घेर लिया और उन्हें भी लूटने की कोशिश की लेकिन वे तो तपस्वी थी उन्होंने महर्शी बालमी की से कहा जो कि उस समय एक डाकू हुआ करते थे कि यह तुम इतना बुरा काम क्यों कर रहे हो लूट पाट क्यों करते हो इतना पाप कर्म क्यों कर रही हो तो उन्होंने कहा यह सब मैं अपने परिवार को चलाने के लिए करता हूँ यह धन जो मैं कमाता हूँ लूट पाट से ही सही इस से मेरा परिवार पलता है तो उन्होंने कहा कि जाइए अपने घर पर और जिनके लिए तुम यह काम कर रही हो उनसे यह पूछ कर देखना कि क्या वह तुम्हारे बाप कर्म में शामिल होंगे तो यही हुआ कहानी का अंत आपको अच्छी तरह से पता है दोस्तों कोई भी उनके पाप कर्म में शामिल नहीं हुआ सबने ना बोल दिया और होता भी नहीं है दोस्तों तो इस से यह साबित होता है दोस्तों की इस संसार में जो रिष्टे नाते होते हैं वह निभाने के लिए होते हैं उनमें डूब जाने के लिए नहीं होती हैं उनसे हद से ज्यादा जुड़ जाने के लिए नहीं होते हैं और हम आपको यह क्यों समझा रहे हैं दोस्तों की हम जानते हैं कि आप एक भावक इंसान है आपका हरदय बहुत कोमल है, आप जिससे भी जुढते हैं, बहुत नजदीकी से जुढते हैं बहुत अधिक प्रेम करने लगते हैं और फिर आपको छोट मिलती है, ठोकर मिलती है और आपका मन दुखी हो जाता है ठीक जिस प्रकार महर्शी बालमीकी को चोट लगी ठोकर लगी जिस प्रकार गोस्वामी तुलसीदास जी को ठोकर लगी अपनी ही पत्नी से और वसंत हो गए और रामचरित मानस का गठन कर डाला संतों की ये प्रमाण हमें इस बात की और इशारा करते हैं कि हमें रिष्टे निभाने हैं वे हमारी जिम्मेदारियां है लेकिन हमें उनमें डूब नहीं जाना है आज तक की नहीं रखनी है हमें मोह नहीं करना है प्रेम का और प्रेम का मतलब होता है अपनी जिम्मेदारियों को पूरे भाव के साथ निभाई है जैसे कि आप ईश्वर की सेवा कर रहे हैं ना कि आप उनसे हद से ज्यादा मुह करके उनसे जुड़ जाईए जाईए और बाद में फिर आपको ठोकर मिलेगी उम्मीद है कि आपको इन सब बातों से कुछ समझ में आ रहा होगा हम आपसे यही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आप अपने रिष्टे नातों को प्रेम के साथ निभाई है लेकिन हद से ज्यादा मुहमत करिए अपने गुप्तराज किसी को मद बताईए और समय इस से ज्यादा और समय से पहले किसी को भी कुछ भी देने की कोशिश मत करिए मान लीजिये कि कोई रिष्टा आपका आज बना और दो दिन बाद ही वह आप से किसी प्रकार की मदद मांग रहा है पैसे रुपे की मदद मांग रहा है खासतोर से तो आप तुरंट उसकी मदद के लिए तैयार मत हो जाईए पहले उसे जाँच ले रखी है उसके स्वभाव को देखिए उसके पिछले रिकॉर्ड को भी देखिए कि दूसरों के साथ उसने किस प्रकार का लेंदेन किया था कहीं उसने किसी के साथ कोई धोखा तो नहीं किया था कई तरह के विचार हैं जिनको आपको अपने मन में लेकर आना है के बाद ही फिर आगे अपना फैसला लेना है यदि वह हर एक प्रकार से खरा उतरता है तो आप उसकी निश्चित मदद कीजिए और यदि आपको पता चल जाए कि यह धोखे बाज है तो बिलकुल उसे हाथ की जरूरत नहीं है उसके साथ रिष्टा निभाने की इसी प्रकार आप हर एक रिष्टे नाते की एक सीमा तै करिए दोस्तों इससे होगा यह है कि आपका मन हलका रहेगा आपको किसी प्रकार का दुख और संताप नहीं रहेगा अन्यथा आप छोटी छोटी बातों को अपने मन से लगाते रहेंगे किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने कुछ कर दिया छोटी छोटी बातों को मन में लगाते रहेंगे और हर वक्त आप पीड़ा युक्त रहेंगे, दुखी रहेंगे, परेशान रहेंगे इसके बजाए आप यह करें कि लोगों से जरूरत से ज्यादा ना जुड़े बलकि आप उससे जुड़े जिससे जुड़ने के लिए हमारा आपका और संसार के हर एक जीव का जन्म हुआ है और वह है ईश्वर भगवान इन सब बातों को हमें आपको बताना ही पड़ेगा दोस्तों आपको जखजोर कर हिलाने वाला चाहिए आपको सच्चाई से अवगत कराने वाला चाहिए लोग हमेशा आपके साथ इसका उल्टा करते हैं आपकी भावनाओं के साथ खिलवार करते हैं और आपकी भावनात्मक कमजोरी का फायदा उठाते रहते हैं तो अब हम आपको बताएं कि वह कौन इनसान है जो आपको अपने रास्ते का अपनी आँखों का काटा समझता है उससे पहले कुछ जरूरी बाते हैं जो आपको और बता दे आपके भविश्य को लेकर है जो ग्रहों की चाल है जो ग्रह गोचर है उसके अनुसार आपको क्या काम करने है और क्या नहीं करनी है दोस्तों आने वाले तीन से चार दिनों में आपको किसी भी प्रकार की यात्रा नहीं करनी है खासतोर से लंबी दूरी की यात्राएं नहीं करनी है यदि आप ऐसी कोई यात्रा करते हैं तो आपको बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ेगा यात्रा भी कष्ट दायक होगी और आपका मकस्द भी हल नहीं होगा एनि जिस काम के लिए आप यात्रा करेंगे वह सफल नहीं होगा एक और बात हम आपको बता दें कि आने वाले 3-4 दिनों तक आपके मन में न कर आत्मक विचार बहुत आएंगे नकारात्मक लोग भी आप से जुड़ने की कोशिश करेंगे जो आपके मन को जहरीला करेंगे आपके मन में नकारात्मकता के बीच होंगे तो आपको ऐसे लोगों से दूर रहना है और अपने मन को आध्यात्म की ओर मोड़ना है इश्वर का भजन करना है नाम जप करना है और जिस भी आराध्य की पूजा करते हैं उसकी भक्ति में डूब जाना है और अपने काम पर भी आपको पूरा ध्यान देने की आवश्यक्ता है दोस्तों, इन दोनों बातों को आप ध्यान में रखें अपने स्वास्थे पर भी आप थोड़ा ध्यान दें दोस्तों, आपको पीठ और कमर के निचले हिस्से में दर्थ हो सकता है हलका बुखार और ठकान भी हो सकती है एक और बात आपको बता दें कि आप जो रुपए पैसे खर्च करने के बारे में सोच रहे हैं एक बार और विचार कर ले कहीं ऐसा ना हो कि आपका पैसा खर्च हो जाए और फिर आपको यह एहसासों की है तो फिजूल खर्ची थी या दोस्तों यदि आप किसी जगह पैसा खर्च करने के बारे में सोच रहे हैं कुछ काम करने के बारे में सोच रहे हैं एक बार और विचार कर ले अभी आगे बढ़े क्योंकि आपका पैसा व्यर्थ बर्बाद होने के आसार बन रहे हैं अपनी सोच को सकारात्मक रखें अपने दिमाग को ठंडा रखें किसी के साथ किसी भी प्रकार की बहस में ना पड़े अन्यता यह बहस जगडे का रूप ले सकती है और अपने पिता के साथ अपने संबंध अच्छे बनाने की कोशिश करें यह दोस्तों यदि आपकी संबंध आपके पिता के साथ नकारात्मक होंगे तो आपके मांद सम्मान में भी कमी आएगी और आपके रुपए पैसे की आवक में भी प्रभाव पड़ेगा इसी के साथ साथ आपको व्यापार में किसी भी नए प्रयोग से बचना है कुछ समय तक रोग दे यदि आप व्यापार के स्थल पर किसी प्रकार का बदलाव करने के बारे में सोच रहे हैं कुछ दिन रुख जाए उसके बाद करें साथ ही साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो अपने उच्च अधिकारियों का ध्यान दोस्तों किसी ने आपके उच्च अधिकारियों के कान भरने का कार्य किया है आपके कार्य स्थल पर भी आपके शब्दों की कमी नहीं है जो आपके सहयोगी है सहकर्मी है आपके खिलाफ आपके उच्च अधिकारियों के कान भरती है क्योंकि आपकी कारेशैली बहुत अच्छी है और आपकी कारेशैली से आपके उच्च अधिकारी प्रसंद रहते हैं लेकिन आपके जो सहकर्मी है उन्हें यह पसंद नहीं आता है इस वज़े से आपको परिशान करने की कोशिश करते रहते हैं कई बार पहले भी ऐसा किया है आगे भी होने वाला है एक और खास बात आपको बताएंगे कि आप अपनी दिनचर्या को और अपने खान पान की आदतों को अनुशासित रखने की कोशिश करें अपने खान पान को नियंत्रित रखें स्वास्थे वर्धक रखें और दिन चर्या को भी संतुलित रखें अन्यथा आपकी तबियत खराब हो सकती है सेहत को नुकसान हो सकता है आपकी आपकी किसी पुराने मित्र से मुलाकात भी हो सकती है जिस से मिलने के बाद आपको बहुत अच्छा भी लगेगा और आपकी पुरानी यादें भी ताजा हो जाएंगी लेकिन इन सब के बावजूद दोस्तों आपको अपने उस मित्र से इतना अपनापन महसूस होगा नहीं जितना आपको पहले हुआ करता था साथ ही साथ हम आपको बता दें कि आपको मानसिक तनाव की स्थिती उत्पन्न हो सकती है और ऐसा इसलिए भी हो सकता है क्योंकि आपने कई सारे कारे हिस्सा था हाथ में ले लिये हैं और उन्हें कर पानी में आपको खींचतान का एहसास हो रहा है इसी वजह से आप मानसिक तनाव और दबाव की स्थिती महसूस करेंगे साथ ही साथ आपका कोई अपना जिसे आप बहुत प्रेम करते हैं वह आपसे कुछ एक ऐसी बात बोलेगा जो आपको बहुत अधिक बुरी लगेगी आपका मान भी इस बात की वजह से कम हो जाएगा साथ ही साथ दोस्तों संपत्ती को लेकर किसी प्रकार का विवाद होसकता है रुपए पैसे को लेकर भी कहीं न कहीं विवाद या फिर मनमुटाव या तनाव की स्थिती उत्पन्न हो सकती है हम आपसे फिर से एक ही बात कहेंगे दोस्त कि आपको नकारात्मक्ता से दूर रहना है और आत्म विश्वास को बढ़ाना है क्योंकि आपके अंदर आत्म विश्वास की कमी आपको महसूस होगी जिसकी वज़े से आपके कई काम बिगड़ सकते हैं और आपको नुकसान हो सकता है थोड़ा बहुत आलस भी आपको महसूस होगा और इसकी वज़े से आपकी कुछ काम भी डाले जा सकते हैं तो थोड़ा सतर करें आलहा सुना दिखाएं कारियों को आगे बढ़ाने की कोशिश ना करें अपनी हर कारिय को समय पर ही पूरा करें अन्यथ़ाप आपको कोई भारी नुकसान हो सकता है एक और बात दोस्तों हम आपको कहेंगे कि आप छोटी छोटी बातों को महत्व ना दे ना ही किसी के द्वारा कही गई कोई भी बात नहीं छोटे छोटे आरोप प्रत्यारोप के चक्कर में आपको पढ़ना है अन्यथा आपका मन खराब होगा आपकी उर्जा दूशित होगी साथ ही साथ हम आपको यह भी बता दें कि यदि आपको बहुत अधिक निराशा का एहसास हो तो आप इस मंतर का जाप कर सकते हैं आप देखेंगे कि इस बार ही यदि आप इस मंतर का उच्चारण कर लेंगे तो आपका मन हलका हो जाएगा आपको काफी अच्छा महसूस होने लगेगा दोस्तों यह एक बीज मंतर है और माँ भद्रकाली को समर्पित है तो ध्यान से सुने मंतर बहुत ही सरल है मंतर कुछ इस प्रकार है ओम कलीम प्रत्येक वर्ष में ओम कलीम बस आपको सच्चे मंद से आपके साथ माता भद्रकाली को याद करते हुए इस मंतर का 21 बार या 11 बार ही जौब कर लेना है आपका मन हलका हो जाएगा आपको शांती का एहसास होगा और आपके मन में जो उथल पुथल मची हुई है वह भी शांत हो जाएगी तो अब हम आपको बताते हैं कि वह कौन इंसान है जो आपको अपने रास्ते का काटा समझता है और आप बहुत बुरी तरह से जलता है आपको परेशान करना चाहता ह आपकी खुशियां उससे देखी नहीं जाती हैं। तरह से करें अन्यथा आप हमेशा परेशान हो दूसरों के द्वारा उपयोग किये जाएंगे और भावनात्मक तोर पर प्रतारित होते रहेंगे दोस्तों यह एक ऐसा इनसान है जो आपको कभी खुश नहीं देख सकता है आपके खिलाफ लगातार शड़ेंत्र करता रहता है इसका एक ही मकसद है कि यह आप से अपना काम निकलवाना चाहता है और जब जब यह आप से अपना कोई काम निकलवाने की कोशिश करता है तब इसका स्वभाव एकदम अलग होता है लेकिन जैसे ही आपके जीवन में उन्नती आती है, तरक्की आती है आप देखेंगे कि इसका स्वभाव पूर्ण रूप से बदल जाता है असल में यह आपसे बहुत अधिक जनता भी है और यह आपसे अपना मतलब निकालने की हर समय कोशिश भी करता रहता है इस वजह से आप इसके व्यवहार में कई प्रकार के परिवर्तन महसूस करेंगे थोड़ा सतर्क रहें, सावधान रहें केवल यही एक इंसान नहीं है ऐसे तो गहीं और भी है हम पहले ही आपसे कह चुके हैं कि आपकी राशी के अपनों में छुपे हुए सत्र बहुत होते हैं जो आपको धन और संपत्ती का नुकसान करवाते रहते हैं तो आपको न केवल इस इंसान जैसा सोना है बलकि इस जैसे तो कई और हैं उनसे भी आपको सतरक रहना है और आपके लिए हम एक सबसे महत्वपूर्ण और सबसे उप्योगी उपाय बता देते हैं जिससे आपके आत्म विश्वास में तो बड़ोतरी होगी ही साथ ही साथ आपके आसपास एक रख्षा कवच भी तैयार हो जाएगा तो बस आपको करना इतना है कि आपको अपनी जीवन में इसे एक आदत को शामिल कर लेना है और वह आदत कौन सी है ध्यान से सुनें तो आपको करना यह है कि जब भी आपकी आँख खुले तो आप कोशिश करें तो सूर्योदय से पहले ही आपकी आँख खुल जाए और आप बिस्तर छोड़ दें तो जब भी आपकी आँख खुले तो आपको सबसे पहले तो कराग्रे मंत्र का यानी की हम स्वागत मंत्र भी कहते हैं इससे हम सूर्य देवता का स्वागत करते हैं तो हम इस मंत्र का जाप करेंगे मंत्र बहुत ही सरल है आपने इसके बारे में पहले ही अवश्य सुना होगा मंत्री यदि आपको नहीं पता है तो मोबाइल की स्क्रीन पर देखें आपको दिखाई देगा तो मंत्र कुछ इस प्रकार है कराग्रे वस्ते लक्ष्मी करमध्य सरस्वती सरकार मुलिचा गोविंदा प्रभाते कर दर्शनम तो हमारे जो हाथ है इन्हें हम कर कहते हैं तो इनके हर एक भाग में अलग-अलग देवी देवताओं का वास होता है जिनकी हमें पूरे दिन यानि की सुभह से लेकर रात तक आवश्यक्ता रहती है इन देवी देवताओं की शक्तियों की ओर जाओ कि इनसे ही हम प्रार्थना करते हैं और हम सूर्य देव का भी स्वागत करते हैं साथ ही साथ आपको तीन बातें और कहने पहला स्थान देवता देवनमा दूसरा पित्र देवता देवनमा तीसरा कुल देवता देवनमा इन तीन बातों को आपको और बोलना है बस एक ही बार बोला है बार बार नहीं बोलना है तो इसके बाद आपको बिस्तर छोड़ देना है अब बिस्तर छोड़ते समय भी आपको यह ध्यान देना है कि किस नाक से यानी की नाके जो दो चित्र हैं उन में से किस क्षेत्र से आपकी श्वास बाहर आ रही है यदि सीधी तरफ की यानि दाहिनी तरफ की नाक से स्वास बाहर आ रही है तो आपका सूर्य स्वर चल रहा है तो आपको दाया पैर ही जमीन पर रखना है यदि भाई तरफ की छिद्र से सांस बाहर आ रही है तो चंदर नाडी चल रही है चंदर स्वर चल रहा है तो आपको बाया पैर ही बिस्तर से नीचे रखना है बस सुबह का यह कार्य आप करें और आप देखेंगे कि चमतकार होगी दोस्तों कई लोगों को लाब हुए हैं उन्होंने खुद हम से आकर यह बात बोली है कि गुरू जी आपने जो यह उपाय बताया है इससे तो हमारा पूरा दिन ही बन जाता है और हमारे आसपास एक सुरक्षा घेरा बन जाता है कोई चाहकर भी हमारा नुकसान नहीं कर पाता है और तो और किसी भी प्रकार की नकारात्मक उर्जा नकारात्मक विचार मन में आते ही नहीं है और हमेशा नमन इश्वर की भक्ति में और अपने कार्य में लीन बना रहता है दोस्तों आप हमारे कहने से एक बार इस कारे को अपने जीवन में शामिल करके देखिए केवल पांच दिन का प्रयोग करके देखिए अगर बदलाव महसूस ना हो तो छोड़ देना कोई पैसे तो लग नहीं रहे दोस्तों बस आपकी थोड़ी सी महनत लग रही है और थोड़ा सा भाव लग रहा है ईश्वर के प्रती बस आप करके देखिए आपके जीवन में बदलाव 100% आएंगे दोस्तों इसी के साथ साथ आज के इस वीडियो को विराम देते हैं कॉमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय श्री राधे कृष्णा अवश्य लिखना यदि हमारा प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को अवश्य दवा देना मिलते हैं अगले ज्यानवर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जय माता की